सुमन एक गरीब परिवार की बेटी थी, वो मेहन्दी लगाकर दो-चार पैसे कमा लेती थी सुमन की शादी एक अमीर परिवार में हो जाती है अचानक उसके जीवन में आता है एक मोड जहां सुमन के कंधों पर उसके ससुराल वालों की जिम्मेदारी आ जाती है करवा चौत का त्योहार भी आने वाला था ऐसे में सुमन क्या करेगी, करवा चौत कैसे मनाएगी जानने के लिए देखते हैं मेहन्दी ब्लाउस वाली का करवा चौत सुमन शादी समारू में महलाओं को महंदी लगा रही थी और महंदी ब्लाउस का डिजाइन बना रही थी विकास की भाभी ने भी सुमन से महंदी ब्लाउस बनवाया जो विकास को काफी पसंद आया भावी, आपकी महंदी ब्लाउस तो वाकई बहुत खुबसूरत है, कहां से बनवाई? किसी महंगे पालर का कमाल लगता है? नहीं दिवर जी, ये महंदी ब्लाउस तो सुमन ने बनाये हैं सिर्फ पांच सो रुपे में ओ, लेकिन ये तो बहुत खुबसूरत है, जब महंदी ब्लाउस का डिजाइन इतना खुबसूरत है तो बनाने वाली कितनी खुबसूरत होगी? मुझे सुमन से मिलवाओ ना? शोभा विकास को सुमन से मिलवा दिती है, सुमन वाकई में बहुत खूपसूरत थी सुमन को देखते ही विकास उसे दिल दे बैठता है और उससे शादी की जित पकड़ लेता है विकास बेटा, कहां वो गरीब मेंदी बलाउस वाली और कहां हम, उनसे हमारा रिष्टा जोड़ना ठीक नहीं, सुसाइटी के लोग क्या कहेंगे सुसाइटी के लोग कुछ नहीं कहेंगे मा, तुम बस मेरी शादी सुमन से करवा दो, मैं उसे हमारे तौर तरीके सिखा दूँगा विकास के जित के आगे निर्मती को जुकना पड़ा, और गरीब मेंदी बलाउस वाली सुमन की शादी विकास के साथ हो जाती है शादी के बाद देखो सुमन बहू, अब तक तुम जो कर रही थी, वो सब तुम्हें छोड़ना पड़ेगा क्या छोड़ना पड़ेगा मा जी, मैं समझी नहीं इतनी भूली मत बनो, तुम मेंदी बलाउस का काम करती थी न, देखो, शादी से पहले तुम गरीब थी लेकिन अब तुम एक अमीर खांदान की बहू हो और तुम्हें इस बात का ध्यान रखना होगा हमारे घर की बहु बेटियां घर से बाहर निकल कर काम नहीं करती हैं अगर कोई अच्छी जॉब होती तो ठीक था, ये मेंदी बलाउस का काम हमें पसद नहीं है इसलिए आज से तुम ये काम नहीं करोगी लेकिन मा जी मेंदी बलाउस का काम मेरा पैशन है मैं ये काम कैसे छोड़ दू इस शहर में मुझसे अच्छा मेंदी बलाउस का काम किसी को नहीं आता पूरे शहर में मेरा नाम है ओ, क्या नाम है यही ना कि तुम एक मेंदी बलाउस वाली हो लेकिन मैं नहीं चाहती कि मेरी बहु को कोई इस नाम से बुलाए। सुमन मा जो कह रही है मान लो ना, वैसे भी तुम्हें अब काम करने की जरुवती क्या है, हमें पैसो की कोई कमी नहीं है। निर्मती देवी को अपने पैसो का बहुत घमन था, इसलिए वो सुमन को पसंद नहीं करती थे। विकार्स और उसका बड़ा भाई विभाज दोनों कपणों का कारोबार करते थे। अच्छी खासी कमाई थी, किसी चीज की कोई कमी नहीं थी। गरीब होने के कारण निर्मती घर के सारे काम सुमन से करवाती। घर में बड़ी बहु शोभा भी थी, लेकिन वो घर का कोई काम नहीं करती थी। धीरे धीरे दिन बीत रहे थे। एक दिन। सुमन बहु, कल गाउं से मेरे भईया और भाभी आ रहे हैं। करवा चौत का त्योहार आ रहा है, भाभी हर साल करवा चौत यहीं मनाती हैं। जी माजी, मैं उनका पूरा ध्यान रखूंगी, इस बार हम सब मिलकर करवा चौत मनाएंगे। दूसरे दिन निर्मती के भईया और भाभी गाउं से आते हैं। आओ आओ भईया, कैसे हो, गाउं में सब ठीक तो है। सुरेश काफी चतुर और चालाग था। दरसल अपने जीजा जी की मौत के बाद उसकी नजर उनके कारोबार पर थी, जो विकास और विभास चला रहे थे। सुरेश उनकी काम्याबी से चलता था। उसने घड़ियाली आंसु बहाते हुए कहा। क्या बताओं बहन, मैं जीजा जी की मौत का सदमा बरदाश्ट नहीं कर पा रहा हूँ। उनके जाने के बाद मेरा किसी काम में जी नहीं लगता, ना गाउं में रहने का दिल करता है। चाहता हूँ कि हर समय तेरे पास रहूँ और तेरा ख्याल रखूँ। ये तो बहुत खुशी की बात है कि तुम मेरी इतनी फिक्र करते हो। लेकिन तेरे साथ हमेशा रह तो नहीं सकता ना। क्यों नहीं रह सकते, आज से तुम और भाभी मेरे पास ही रहोगे हमेशा के लिए। पहले विभास और विकास से तो पोच लो। अरे उनसे क्या पूछना, वो तो वही करेंगे जो मैं कहूंगी। सुरेश की पत्नी कविता भी बड़ी चालाग थी। दोनों पती पत्नी अब सुमन के ससुराल में जम गए। धीरे धीरे कविता ने घर की रसोई पर अपना कबजा जमा लिया। घर में किस वक्त क्या बनेगा, वो कविता ही तै करती लेकिन काम सुमन करती। उधर मामा होने का फाइदा उठाते हुए सुरेश ने कारुबार पर कबजा करना शुरू कर दिया। वो तो विभास और विकास का बॉस बन बैठा। अब ओफिस के सारे करमचारी मामा जी के कहने पर ही कुछ काम करते। विभास और विकास का कारुबार निर्मती के नाम पर था। सुरेश ने इसका फाइदा उठाते हुए कई ब्लैंक चेक निर्मती से साइन करा लिये। निर्मती ये 10 लाग का चेक साइन कर दो क्लाइंट को पैसे पहुचाने हाँ हाँ भाईया कहा साइन करना है यहाँ पर हाँ निर्मती ने साइन कर दिया विकास और विभास ने निर्मती को ऐसा करने से मना किया लेकिन वो मेरा भाई है वो जो कर रहा है हमारे भले के लिए ही कर रहा है बेटे, तुम लोग खामका ही उस पर शक कर रहे हो मां हम मामा जी पर शक नहीं कर रहे हैं, हम तो बस इतना कह रहे हैं कि ब्लैंक चेक पर साइन करने से पहले, एक बार हमसे पूछ तो लिया करो बस विभास, मुझे किसी से कुछ पूछने की ज़रुरत नहीं है, वो मेरे पैसे है, मैं चाहिए जहां खर्च करूँ निर्मती की ऐसी हरकत से विकास और विभास दोनों परिशान रहने लगे विकास आपको माजी से सीधे सीधे ऐसा नहीं कहना चाहिए आप लोग कोई और रास्ता क्यों नहीं निकालते, जिससे साम भी मर जाए और लाठी भी ना तूटे इस मुसीबत से निकलने के लिए कोई ना कोई रास्ता जरूर निकल आएगा लेकिन सुरेश ने कई बार ब्लैंक चेक साइन करवा कर एक दिन कमपनी का अकाउंट खाली कर दिया और उसके बाद मा, मामा और मामी घर में दिखाई नहीं दे रहे, दोनों कहां गए होंगे यहीं कहीं घूमने गए होंगे, आ जाएंगे वो दोनों अब कभी नहीं आएंगे तु ऐसा क्यों कह रहा है विभास बेटे? क्योंकि मामा जी ने कमपनी का बैंक अकाउंट खाली कर दिया है और सारे पैसे लेकर वो दोनों फरार हो गए हैं हम दिवाली आओ गए हैं क्या? ये सब सुनकर निर्मती को चक्कर आ जाता है और वो जमीन पर गिर जाती है सुमन दोड कर निर्मती के पास जाती है और उसे सहारा देकर उठाती है उसे बिस्तर पर लिटाती है विकास जलती से डॉक्टर को बुलाईए विकास फोन करके डॉक्टर को बुलाता है। डॉक्टर ने निर्मती का चेक अप किया। इन्हे कोई गहरा सदमा लगा है। इनका ध्यान रखना होगा। कहीं ये डिप्रेशन में न चली जाए। मैं कुछ दवाईया दे रहा हूँ। इन्हे समय समय पर खिलाते रहिएगा। जी डॉक्टर। निर्मती मानो पत्थर बन गई थी। वो हसना रोना भूल गई थी। हर समय उदास रहती। उदर कारोबार डूब जाने के कारण विभास और विकास भी परिशान रहने लगे थे। तब सुमन ने विकास से कहा। विकास अब घर का खर्च और माजी का इल आज भी हो जाएगा और घर की आर्थिक सिती भी सुधर जाएगी। कैसा हो पाए? जल्दी बताओ। करवा चौथ हाने वाला है। मैं अपना मेंदी ब्लाउस का काम फिर से शुरू कर दूँगी। उस काम से मुझे अच्छे पैसे मिल जाएंगे और फिर पूरे शेहर में मेरे जैसा मेंदी ब्लाउस का काम किसी को नहीं आता। लेकिन सुमन लेकिन वेकिन कुछ नहीं अभी हमारे पास और कोई रास्ता भी नहीं है। और फिर इस काम में बुराई क्या है। ठीक है फिर तुम अपना मेंदी ब्लाउस का काम शुरू कर दो। अगले दिन से सुमन के बड़े-बड़े पैसे वालों से जान पहचान थी, जहां से मेंदी ब्लाउस के काम के लिए अच्छे पैसे भी मिलते थे। एक दिन मेंदी ब्लाउस बनाने के लिए सुमन अपनी एक क्लाइंट के पास गई। सुमन तुझे इस काम के लिए तेरे ससुराल वालों ने इजाज़त कैसे दे दी मैंने तो कभी सोचाई नी था कि तुम दुबारा इस प्रोफेशन में लोटोगी वो मैम हमारा बिजनेस ढूब गया इसलिए घर चलाने के लिए मुझे ये काम दुबारा करना पड़ा क्या बिजनेस टूब गया लेकिन तुम्हारे पती और जेट जी का तो काफी अच्छा कारूबार था शेहर के बड़ी बिजनेसमेन में से एक थे आखिर ऐसा क्या हुआ सुमन ने अपनी क्लाइंट को सारी बात बताई ओके तुम अपने पती और जेट जी को मेरे आफिस भेज देना मुझे एक नए स्टार्ट अप की शुरुआत करनी है शायद तुम्हारे पती और जेट जी मेरे बिजनेस में मेरे कुछ काम आ जाए जी मैं मैं कली उन्हें आपके पास भीज दूँगे सुमन ने घर आकर ये बात विकास और विभास को बताई दोनों भाई दूसरे दिन सुमन की क्लाइंट के आफिस गए जहां उन्हें बिजनस में पार्टनरशिप मिल गई उधर करवाचोथ आने तक सुमन ने खुब मेहनद की और कुछ पैसे इकठे कर लिये उन पैसों से सुमन ने निर्मती का इलाज करवाया निर्मती के सेहत में काफिस उधारा गया था करवाचोथ आने तक निर्मती बिलकुल ठीक हो गई थी और विभास और विकास का काम भी अच्छा चलने लगा था सुमन ने अपनी जेठानी शोभा के साथ मिलकर खुशी-खुशी करवाचौत का त्योहार मनाया अब निर्मती को सुमन के महंदी ब्लाउस के काम से कोई दिक्कत नहीं थी बलकि ठीक होने के बाद उसने सुमन के लिए एक महंदी ब्लाउस पार्लर खोल दिया करवाचौत की पौरानिक कहानी हिंदु धर्म में करवाचौत का अत्यधिक महत्व है क्यूंकि माल्यता है कि सुहागी महलाईं अगर ये व्रत रखती है तो उनके पती की उम्र लंबी होती है और उनके दामपत्य जीवन में खुशियां आती है आज की दिन महलाईं नर्जला व्रत रखती है और रात में चान देखने के बाद ही अपना व्रत तोड़ती है मानिता की अनुसार छलनी से चंद्रमा को देखते हुए पती को देखना शुब माना जाता है इस व्रत में भगवान गणेश, शेव, पारवती, कार्तिक और करवा चौत माता का पूजन किया जाता है करवा चौत में चान्द का बहुत महत्व होता है करवा चौत विशेश रूप से पंजाब, उत्तरप्रदेश, हरियाना, मध्यप्रदेश और राजस्थान में मनाया जाता है लेकिन अब पूरे देश में इस पर्व को सुहाग निस्त्रियां बड़े हर्शोलास के साथ मनाती है लेकिन समय के साथ इस त्योहार को मनाने के तरीके में भी परिवर्दन आया है अब पत्नियों के साथ पती भी करवा चौत का वुरत रखते हैं करवा चौत से जुड़ी एक पौरानिक कथा क्या नुसार प्राचीन काल में इंद्रप्रस्थ शहर में एक साहुकार रहता था उसके साथ पुत्र और एक पुत्री थी पुत्री का नाम वीरा था वीरा साथो भाईयों की एक बहन थी सभी भाई अपनी बहन वीरा को बहुत प्यार करते थे और सभी भाई वीरा को खुश करने की कोशिश में लगे रहते थे एक दिन मेरा अमरूत खाने का बहुत मन है मेरे लिए अमरूत कौन लाएगा देखते ही देखते वीरा के साथो भाई भाग कर अम्रूद की खोच में लग गये और एक एक करके वीरा के पास अम्रूदों का धेर लग गया अरे इतने सारे अम्रूद मैंने एक अम्रूद खाना था आप सातों भाई मिलकर मेरे लिए अम्रूद ले आए इसी तरह सभी भाई मिलकर बच्पन से ही वीरा का बहुत ध्यान रखते थे वीरा जब बड़ी हुई तब उसके पिता ने उसकी शादी सुदर्शन नाम के एक ब्रामहन से कर दी विवा के बाद वीरा खुशी-खुशी अपने ससुराल रहने लगी कार्थिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को करवा चौथ का वरत आता है शादी के बाद वीरा का ये पहला करवा चौथ होता है और वो अपने माई के करवा चौथ का वरत रखने के लिए आती है वीरा आज करवा चौथ का व्रत है और ये तुम्हारा पहला करवा चौथ है तो इसके भी कुछ नियम होते हैं हाँ वीरा इस व्रत के दोरान चाकु चलाना, सिलाई कढ़ाई बुनाई करना और उधेरना मना होता है इस बात का तुम ध्यान रखना मेरी सात भाबी मुझे आज सिलाई कढ़ाई का हर काम मना क्यू कर रही है और रात को वीरा के भाई भी काम से वापिस घर आ चाते है मेरे सारे भाईयों को कितने समय बाद आज एक साथ भोजन करते देख रही हूँ तो फिर सोच क्या रही है बहन वीरा तू भी हमारे साथ खाना खाले वीरा की बात सुनकर भाईयों से अपनी भूखी बेहन का हाल देखा न गया उन्होंने एक तरकीब सोची हम लोग अपनी बेहन को इस तरह से भूखा नहीं छोड़ सकते हमें ही कुछ करना होगा मेरे पास एक तरकीब है आप सब मेरे साथ आओ सभी भाई घर से बाहर जाकर घास फूसी कठा करके आग जला देते हैं और छलनी ले जाकर उसमें से प्रकाश दिखाते हुए वीरा बेहन को आवाज लगाते हैं बेहन बेहन चान निकलाया है अब तू अर्ग देकर भोजन कर सकती है क्या चान निकलाया आओ भाबियों आप सब भी चंद्रमा को अर्ग दे लो ये तेरा चान है जो तेरे भाईयों ने तेरे ले निकाला है अभी हमारा चान नहीं आया कोई बात नहीं नहीं आना तो आप सब मताओ मैं तो चांद को अर्ग देकर भोजन करने बैट रही हूँ, मुझे तो बहुत जोरों की भूख लग रही है वीरा भायों के बहकावे में आकर अर्ग देकर अपने भायों के साथ खाना खाने लगती है तो पहले निवाले में बाल आ जाता है, दूसरे निवाले में कंकर और तीसरे में ससुराल से फोन आ जाता है क्या हुआ वीरा? भोजन से उठ क्यों गई? पता नहीं भोजन के पहले निवाले में बाला गया, दूसरे निवाले में कंकर, अब तीसरा निवाला खाने की इच्छा ही नहीं है मुझे लगता है फोन बज रहा है वीरा का भाई फोन उठाता है और घबराहट में वीरा से कहता है मैं तभी बोल रही थी वीरा कि अपना करवा चौत का वरत खंडित मत कर, अपने भायों की बातों में मत आओ पर तुमने हमारी एक नहीं सुनी अरे अब बस भी करो, उसकी हालत तो देखो पहले, उसे ससुराल पहुंचने तो दो, पता नहीं दामाज जी की तबियत को अचानक क्या हो गया वीरा रोती-रोती अपने ससुराल वापस चली चाती है जब वीरा ससुराल पहुँचती है तो देखती है उसका पती पूरी तरह से पत्थर बना होता है वीरा ने जितनी सुईया कढ़ाई पिरोने में लगाई थी उतनी सुईया उसके पती के सिर में चुपी होती है हे मा करवा चौत मेरे से भूल हो गई मैंने अपने भावियों की बातों को नहीं माना और अपने भाईयों की बातों बे आ गई मुझे शमा कर दो मा स्वामी मैं आपको कुछ नहीं होने दूगी मेरी गलती की सजा आपको नहीं मिलेगी मैं आपको ठीक करूँगी चाहे मुझे कितना भी वक्त लग जाए मेरा वादा है वीरा इन सब भातों का कारण हम भाई ही है पर तु ये कठिन कारे कैसे करेगी मुझे मा करवा चौथ पर विश्वास है वो मेरी पुकार जरूर सुनेंगी और मेरे पती को ठीक कर देंगी करवा चौथ मादा तो ममता की देवी है इसलिए वो मेरा साथ जरूर देंगी और वही मुझे हिम्मत देंगी वीरा के भायों से आशिरवात दे कर वापस चले जाते हैं वीरा को अपनी गलती का एहसास होता है और वो अपने पती के सिर में से उन सुईयों को हर रोज निकालती इस तरह पूरा साल बीप जाता है और अगले साल फिर करवा चौत का वरत आता है वीरा फिर सभी रीती रिवाज के साथ वरत रखती है वो जब अपने पती का सिर गोदी में रखकर सुईया निकाल रही होती है तब बाहर करवे बेशने वाला आता है लगता है करवे बेशने वाला आया है गोली तुम इनका ध्यान रखना मैं बाहर से करवा खरीद कर आते हो वीरा बाहर करवे खरीदने चली जाती है गोली सुदर्शन के सिर को गोद में लेकर बैट जाती है पर उसके मन में खोड घर कर लेता है कुछी सुई शेश रह गई है इन्हें मैं निकाल देती हो जैसे ही नौकरानी गोली आखरी सुई निकालती है वैसे ही वीरा का पती सुदर्शन होश में आ जाता है और वो गोली को वीरा समझ बैटता है और जो वीरा थी उसे गोली समझ लेता है इस तरह जो वीरा थी वो गोली बन गई और जो गोली थी वो वीरा बन गई पर वीरा चुप रहती है और उस वक्त अपने पती से कुछ नहीं कहती मेरे पती ठीक हो गए मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए कोई बात नहीं अगर वे मुझे भूल गए है एक दिर इनको सब कुछ याद आ जाएगा ये मेरा विश्वास है और गोली का जूट सामने आ जाएगा यदि मैंने इस वक्त इने कुछ कहा तो इनकी तब्यत और न खराब हो जाए मुझे चुप रहना होगा इस तरह वीरा नौकरानी बनकर गोली की जगा वहाँ रहने लगती है और गोली वीरा बनकर एक दिन सुदर्शन को किसी काम से बाहर जाना पड़ता है तो वो गोली जो की वीरा बनी थी उससे पूछता है वीरा तुम्हारे लिए क्या लाओं? मेरे लिए बाजार से हार्ष रिंगार लेकर आना इस तरह सुदर्शन जब बाहर जाता है तो बाजार से एक गोड़िया और हार्ष रिंगार का सामान लेकर आता है और दोनों को दे देता है इस तरह वीरा जो की गोली बनी होती है वो हर रोज अपने कमरे में काठ की गोड़िया से बाती किया करती थी जो वीरा थी वो गोली बन गई और जो गोली थी वो वीरा बन गई गोली ये तुम रोजाना क्या बोलती रहती हो नहीं साहब मैं तो बस ऐसे ही यदि तुम मुझे सच नहीं बताओगी कि तुम्हारे मन में क्या चल रहा है तो तुम मेरी तलवार की धार को जानती हो नहीं नहीं आप क्रोधित मत हो ये क्रोध में आना आपकी सेहत के लिए हानी कारक है मैं आपको सच बताती हो वीरा जो की गोली बनी होती है वो सुदर्शन को सारी सच्चाई बता देती है तब सुदर्शन को भी सारा कुछ याद आ जाता है फिर सुदर्शन गोली जो की रानी बनी होती है उसे घर से बाहर निकाल देता है वीरा को अपने पती के लिए अटूट प्रेम का फल प्राप्त हो जाता है और उस दिन के बाद से वीरा हर वर्ष पूरे विधि विधान से करवा चौट का वरत रखती है भाई भाबियों के आशिरवात से और मा करवा चौट के क्रिपा से वीरा अपने पती सुदर्शन के साथ फिर से खुशी-खुशी सुख में जीवन यापन करने लगती है